हेलो स्टूडेंट्स, हम BSc पार्ट टू के पेपर टू के लिए एल्डिहाइड Ketones चैप्टर में उनकी स्पेसिफिक रिएक्शंस के रूप में रिडक्शन को पढ़ रहे हैं। और रिडक्शन यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कार्बोनाइल समूह का अलग-अलग रिएजेंट्स की प्रेजेंस में अलग-अलग उत्पाद प्राप्त होते हैं और हमें अलग-अलग चार या पांच तरह से हम रिडक्शन कार्बोनाइल मोइटी का करवा सकते हैं। पहला रिडक्शन हमने देखा था मीरवाइन पॉन्डोर्फ वर्ले रिडक्शन, जिसमें जो रिएजेंट है वह एल्यूमिनियम आइसोप्रोपॉक्साइड होता है और एल्यूमिनियम आइसोप्रोपॉक्साइड का जो स्पेसिफिक कैरेक्टर है कि यह केवल कार्बोनाइल समूह को ही रिड्यूस करता है। तो ऐसा कोई भी मॉलिक्यूल, चाहे वह एल्डिहाइड हो या कीटोन हो, उसके अंदर हम यहाँ एग्जांपल्स देख सकते हैं फॉर्मेल्डिहाइड का या किसी और एल्डिहाइड का, सब्सटीट्यूटेड एल्डिहाइड का या कीटोन का। और इसमें जो रिएजेंट है हमारा एल्यूमिनियम प्रोपॉक्साइड, इसके ऐड होने से हमें यहाँ पर अल्कोहल प्राप्त होता है। तो एक मॉलिक्यूल कीटोन का और एक मॉलिक्यूल अल्कोहल का हमें यहाँ पर प्राप्त होता है। इस प्रकार का जो रिडक्शन है वह कहलाता है एमपीवी रिडक्शन या मीरवान पॉन्डोर्फ वर्ले रिडक्शन। इम्पॉर्टेंटली हम यहाँ पर जब देखते हैं, ये सबसे इसका जो कैरेक्टरिस्टिक है ये कि इस रिएजेंट की प्रेजेंस में केवल कार्बोनाइल समूह का ही रिडक्शन होता है, यानी मॉलिक्यूल में अगर किसी भी और प्रकार के ऐसे समूह उपस्थित हैं जो भी रिड्यूस हो सकते हैं तो स्पेसिफिकली ये रिएजेंट यूज़ करने पर हम केवल कार्बोनाइल समूह पर ही अभिक्रिया प्राप्त कर सकते हैं, बाकी जो मॉलिक्यूल है वह डिस्टर्ब नहीं होता और हमें स्पेसिफिकली रिडक्शन का प्रोडक्ट मिलता है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट विशिष्ट अभिक्रिया है कार्बोनाइल समूह के लिए, एमपीवी रिडक्शन। दूसरी प्रकार का जो रिडक्शन है वह क्लीमेंसन रिडक्शन है। क्लीमेंसन और अगला रिडक्शन जो वोल्फ किश्नर रिडक्शन है, ये दो रिडक्शन इस प्रकार के हैं जो हमें कंप्लीट रिडक्शन देते हैं, यानी C double bond O group पर दो मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन के अटैच होकर हमको एक मॉलिक्यूल वाटर निकल जाता है और एक मॉलिक्यूल हाइड्रोजन उस पर ऐड हो जाता है। तो एक मॉलिक्यूल हाइड्रोजन तो ऑक्सीजन को रिमूव करने में यूज आया और दूसरे मॉलिक्यूल हाइड्रोजन जो है वो यहाँ पर एल्केन को बनाने में काम में आते हैं। तो इस क्लीमेंसन रिडक्शन में एसिड इंपॉर्टेंट है और हम जब कंपैरेटिव याद करते हैं तो हमें इसे इस तरह से याद करना रहेगा। वोल्फ किश्नर जो रिडक्शन है उसमें बेस स्ट्रॉन्ग बेस की प्रेजेंस में एल्केन बनता है और क्लीमेंसन रिडक्शन में स्ट्रॉन्ग एसिड की प्रेजेंस में बनता है। यहाँ हम देख सकते हैं एल्डिहाइड हो या कीटोन हो, जिंक और अमलगम मरकरी, इन दोनों की प्रेजेंस में HCl के साथ हमें एल्केन प्राप्त होता है और एक मॉलिक्यूल वाटर का निकलता है। और वोल्फ किश्नर जो रिडक्शन है उसमें स्ट्रॉन्ग बेस की प्रेजेंस में हमको एल्केन प्राप्त होता है और कंप्लीट हाइड्रोलिसिस होता है यहाँ पर। तो कंप्लीट हाइड्रोलिसिस होने के लिए हम देख सकते हैं यहाँ पर कि four molecule, four hydrogen atoms या दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के यहाँ पर आवश्यक होते हैं और इनकी क्रियाविधि इंपॉर्टेंट है। जो बेस है वह यहाँ हम देख सकते हैं, अगर हम एक बेस लेते हैं वह बेस जो है वो पहले अटैक करता है सी डबल बॉन्ड ओ पर, यहाँ वाटर मॉलिक्यूल निकल रहा है और उसके बाद यहाँ से नाइट्रोजन एक मॉलिक्यूल गैस निकल रही है और बेस दोबारा से फ्री हो रहा है और हाइड्रोजन यहाँ ट्रांसफ़र हो रही है। तो यह बहुत ज़्यादा उपयोगी नहीं है यह विधि, लेकिन हमें यहाँ पर complete reduced, completely reduced molecule प्राप्त होता है। फिर हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से भी अपचयन करवा सकते हैं। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से जो अपचयन होता है उसमें माइल्ड अपचयन होता है। माइल्ड मतलब हमें अल्कोहल मिलता है, यानी एल्डिहाइड पर एक मॉलिक्यूल हाइड्रोजन का ऐड होता है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की प्रेजेंस में और हमें अल्कोहल मिलते हैं। एल्डी एसिटल्डिहाइड से इथेनॉल, एसीटोन से टू प्रोपेनॉल। और अभिक्रिया इसकी जो है वह उसमें हमें जो क्रियाविधि है वह हम देख सकते हैं कि एक मेटल कॉम्प्लेक्स के थ्रू यह बनता है, एक बीच में ट्रांजिशन स्टेट बनती है जिसमें मेटल जो है वो पूरी तरह से वहाँ पर ऐड होता है। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का एक एडक्ट बनता है और वो आगे जाकर A L C L three का मॉलिक्यूल यहाँ निकल जाता है, L I C L three निकल जाता है एक मॉलिक्यूल, और हमें यहाँ पर मीथेनॉल प्राप्त होता है। अगर हम फॉर्मेल्डिहाइड का रिएक्शन कराते हैं, रिडक्शन कराते हैं। इसी प्रकार से सोडियम बोरोहाइड्राइड इसकी प्रेजेंस में भी हमें अल्कोहल्स प्राप्त होते हैं। तो इस प्रकार से इम्पॉर्टेंट हमें देखना है माइल्ड रिडक्शन कहाँ होते हैं और स्ट्रॉन्ग रिडक्शन कहाँ होते हैं, और हमें स्पेसिफिक रिडक्शन कार्बोनाइल समूह का अगर कराना है तो एमपीवी रिडक्शन हमें आवश्यक है।